नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोग का Study Glows पर। दोस्तों, जब हम लोगों ने इस चैलेंज को शुरू किया था तब हम लोग अलग ही अंदाज में बोल रहे थे कि देखिए अभी 75 डेज हार्ड चैलेंज को शुरू किया गया है, लेकिन अब हम लोग 75 डेज हार्ड चैलेंज को कंप्लीशन की तरफ बढ़ रहे हैं। मतलब उल्टी गिनती जो है शुरू हो चुकी है। लगभग ये मान के चलिए कि 7 से 8 दिन और बाकी है, ये 75 डेज का हार्ड चैलेंज कंप्लीट हो जाएगा। इस जर्नी के अंदर जितने भी लोग शामिल थे उन्होंने इस चीज का बेनिफिट उठाया, और जो लोग बाहर बैठकर देख रहे थे कि आखिरकार ये चल क्या रहा है, क्या वाकई में ये कोई टेक्निक्स हमको बता देंगे या जादूगर कोई जादू कर देगा जिससे हमारा एडिक्शन चला जाएगा। देखिए, दुनिया के अंदर सपने देखने वालों की संख्या कम नहीं है, लेकिन किसी भी काम को अगर आप लोगों ने ठाना है, माना है और उस काम को किया है, तब जाकर वो आपका काम पूरा हो पाता है। केवल मूक दर्शक बने रहने से ही काम पूरा नहीं होता है। चलिए आज हम लोग बात करते हैं एक बेहतरीन कहानी की, लेकिन वो कहानी अब खत्म हो चुकी है। ये कहानी है बेसिकली एक रैपर कान्ये वेस्ट की, जिन्होंने 2022 के अंदर अपनी जो पत्नी है उसके साथ में तलाक लिया था। मैं पहले इनके ऊपर आऊं, पहले इनसे इनकी जो एक्स वाइफ है उन, उनकी मैं बात करना चाहूंगा। किम कार्दशियन, आप लोग जानते होंगे, काफी फेमस अदाकारा हैं Hollywood के अंदर, और उनसे इनकी शादी हुई थी। दोनों हस्बैंड वाइफ थे। 2014 के अंदर इनकी शादी हुई, लेकिन 2022 में इनका तलाक भी हो चुका था। लेकिन ये जो महिला है किम कार्दशियन, ये बहुत चर्चा का विषय रही हैं अपनी अदाओं के लिए, अपनी कहते हैं कि सब एडल्ट जो फिल्म्स होती हैं उनके लिए। खास तौर पर कई फिल्मों के अंदर इन्होंने काम किया, लेकिन बेसिकली हम लोग आज इसके ऊपर नहीं, किम कार्दशियन के ऊपर नहीं, इनके जो हस्बैंड हैं कान्ये वेस्ट के ऊपर आज हम लोग बात करने वाले हैं। आप हमारे 75 डेज हार्ड चैलेंज को जरूर ज्वाइन कीजिए, भले ही ये कोर्स जो है वो खत्म हो जाए, लेकिन मैं आप लोगों से गुजारिश करना चाहूंगा कि आप भी 75 डेज के हार्ड चैलेंज को एक बार जरूर करें अपनी लाइफ के अंदर, ताकि आप लोगों की will power, आपका कंसंट्रेशन, फोकस बहुत इंक्रीज हो जाए। और साथ ही साथ आप लोग कई बार ये शिकायत करते हैं कि सर हम लोग थोड़े से नंबर से रह गए किसी एग्जाम के अंदर, थोड़े बहुत और नंबर आ जाते, लेकिन अगर आप लोग पोर्नोग्राफी को देखते हैं या फिर किसी भी एडिक्शन के अंदर हैं तो आप लोग इस चैलेंज को जरूर लें, आपकी will power जबरदस्त हो जाएगी। चैलेंज कूपन कोड यूज कीजिएगा जिससे डिस्काउंटेड प्राइस के अंदर ये अवेलेबल होगा। 75 डेज के अंदर 75 टेक्निक्स आप लोग को बताई गई हैं, और देखिए कि किस तरीके से ये हमारा चैलेंज अब पूरा होने के लिए जा रहा है। और एक भी स्टूडेंट, सिंगल स्टूडेंट का एक नेगेटिव फीडबैक नहीं था इस कोर्स को लेकर। उसका रीजन यही है कि हमारे कोर्स के अंदर कंसिस्टेंसी रही थी, कंटिन्यूटी रही थी, और सभी टेक्निक्स अपने आप के अंदर एक यूनिक आपको नजरिया जो है वो देकर जाती है।
चलिए बढ़ते हैं अपनी कहानी के अंदर आगे। कैन्ये वेस्ट जो है, उन्होंने एक ट्वीट किया था ट्विटर के ऊपर, उसके बाद में कुछ ज़्यादा ही जो है चर्चा का विषय बन चुका था। इनके जो एक्स वाइफ है, पहले मैं इनके बारे में बता देता हूँ कि ये Hollywood की एक बेहतरीन अदाकारा है, इन्होंने अलग अलग फ़िल्मों के अंदर काम किया था। लेकिन इनके काम करने का जो तरीका है, वही इनका चर्चा का विषय बना हुआ है। एक बार इनका एक टेप था 2007 के अंदर, जिसको लीक करवाने के लिए इन्होंने पैसा दिया था। अगर आज भारत की बात करें कि मान लीजिए कि किसी के पास में किसी का वीडियो ऐसा हो जो कि बहुत खराब हो सकता है, उसको हम लोग छिपा कर रखते हैं, लेकिन किम कार्दशियन ने अपना ही वीडियो जो है पैसे देकर उसको पब्लिक के सामने पब्लिश करवाया था और उससे बहुत पैसा भी कमाया था। 2014 के अंदर जब किम कैन्ये वेस्ट से इनकी शादी होती है, उससे पहले ही दो शादियाँ और ये कर चुकी थी और कई बार जो है अपने बॉयफ्रेंड्स को चेंज किया था। उसके बाद में ही कैन्ये वेस्ट ने एक शब्द का जो है वो प्रयोग किया था और ये कहा था कि बेसिकली ये और इनकी फैमिली एक वैश्यालय की तरह काम करते हैं। जैसा कि मैंने अभी आप लोग को बताया था कि एक वर्ड यहाँ पर यूज़ किया गया है, Hollywood is a giant brothel. जो वैश्यालय होता है उसका कंपैरिजन किया है Hollywood के साथ में। और Hollywood के अंदर जितनी भी एक्ट्रेसेस काम करती हैं वो आए दिन अपने बॉयफ्रेंड्स को चेंज करती रहती हैं। बॉलीवुड के अंदर क्यों नहीं होता है? Hollywood के अंदर ही क्यों? बॉलीवुड में देख लीजिए आज, बस उनको सर्टिफिकेट हासिल है और कोई अंतर नहीं है। तो बेसिकली Hollywood के अंदर ये जो अदाकारा हैं इनसे काफी परेशान हुए थे, लेकिन हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिरकार इन्होंने कमेंट किया क्यों और इनका ये जो पोस्ट है वो बड़ा वायरल होता है। खासतौर पर इंडियन जो मीडिया है वो भी इसको काफी हाईलाइट करता है कि पोर्नोग्राफी ने मेरे परिवार को बर्बाद कर दिया, मैं इसके एडिक्शन से जूझ रहा हूँ। मतलब कैन्ये जो है वो ये कहते हैं, बेसिकली रैपर हैं, सिंगर हैं और ये टाइम मैगजीन के फ्रंट पेज जो है उस पर भी आ चुके हैं। तो लेकिन इनको एक एडिक्शन था, वो था पोर्नोग्राफी का। उसके चलते इनका तलाक हुआ और इन्होंने अपने जो चार बच्चे हैं उनको भी खो दिया, क्योंकि वो बच्चे इनकी वाइफ के साथ में चले गए, किम कार्दशियन के साथ में। और कई बार इन्होंने मिलने की भी गुजारिश की कि मिलने के लिए मैं चले जा, चला जाऊँ, लेकिन मिलने भी नहीं दिया जाता था। लेकिन बाद में बात जो है वो गलत भी साबित होती है। तो कैन्ये वेस्ट जो है, हम लोग इनके ऊपर फोकस कर रहे हैं कि आखिरकार ये इस एडिक्शन के अंदर आए कैसे। जब भी कई बार इनका अपनी वाइफ के साथ में झगड़ा होता तो ये डिप्रेशन के अंदर चले जाते।
और मैंने कई बार आप लोग को बताया है कि डिप्रेशन जो है वो कहीं ना कहीं आपको एडिक्शन की तरफ मोड़ देता है। कुछ लोग डिप्रेशन को पॉजिटिव में लेकर उससे बहुत आगे निकल जाते हैं, लेकिन मैक्सिमम जो है वो कहीं ना कहीं एडिक्शन की तरफ मूव कर जाते हैं। तो पोर्नोग्राफी से जूझ रहे थे। अच्छा, हो सकता है कि आप लोग मेरी बात नहीं सुनते हो, लेकिन अगर कोई व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति कह रहा है जो कि काफी ख्याति प्राप्त है, मैं तो नहीं हूं इतना, लेकिन ये लोग कह रहे हैं कि यार हम लोग इस एडिक्शन से जूझ रहे हैं, इन्होंने अपने परिवार को पूरी तरीके से खत्म कर दिया है, इंस्टाग्राम इसे प्रमोट करता है। बेसिकली मैंने कई बार कहा है कि आप लोग सोशल मीडिया से दूर रहें। देखिए, ये कह रहे हैं कि इंस्टाग्राम जो है वो इसको प्रमोट करता है, अपनी बेटियों नॉर्थ और शिकागो के साथ ये नहीं होने दूंगा। आप समझ पा रहे हैं कि एक व्यक्ति जो है अपना दर्द बयां कर रहा है कि ये जो इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, इन्होंने बार-बार इनको ट्रिगर किया था पोर्नोग्राफी की तरफ। आज जिस चीज के लिए मैं कहता हूं आप लोगों को कि आप इससे दूर रहिए, क्योंकि ये आपको ट्रिगर करते हैं। जैसे आपने कोई इमेज देखी, वो इमेज आपके सबकॉन्शियस माइंड में सेव होगी, सात दिन बाद, आठ दिन बाद, महीने भर बाद वो चीज जो है वो आपको ट्रिगर करना शुरू कर देती है। लेकिन केवल एक इमेज नहीं, जैसी बहुत सारी धीरे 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 कलेक्ट होती जाती हैं और आपका दिमाग जो है वो गार्बेज की तरह काम करने शुरू कर देता है। जब 75 डेज के हार्ड चैलेंज को शुरू किया था मैंने, तो यूं ही थोड़ी शुरू कर दिया, इसके पीछे कोई रीजन तो रहा होगा। नहीं, 75 डेज तक समझिए कि कोई एजुकेटर आपको पर डे 4.6 रुपीस के अंदर पढ़ा रहा है और डेली लाइव सेशन ले रहे हैं। इतनी टेक्निक जो है रिसर्च की जा रही है, इसके पीछे रीजन क्या है? नहीं तो आप सोच के देखिए कि इस कोर्स, अच्छा इस कोर्स से जुड़ने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनकी हकीकत मैं बता दूं, स्टूडेंट जो है वो तो जुड़ने के अंदर बड़ा कतरा रहे हैं कि आखिरकार पता नहीं क्या होगा इसके अंदर, हमारी कहीं सच्चाई जो है ना वो रिवील तो नहीं हो जाएंगे, सबके सामने आ जाएंगे कि देखो क्या है कि ये तो एडिक्शन से जूझ रहा था। ऐसा कुछ भी नहीं है। हम लोग पर्सन टू पर्सन जो है इंटरेक्शन करते हैं और वाकई में कोशिश करते हैं कि वो लोग इससे बाहर निकले। तो चैलेंज कूपन कोड यूज करके आप भी हमारे साथ में जुड़ सकते हैं। ये मात्र थ्री फिफ्टी रुपीज के अंदर कोर्स है और 75 डेज का हार्ड चैलेंज आप लोग जरूर कंप्लीट करें, वाकई में आपको फायदा होगा। तो एक एक्टर कान्ये वेस्ट जो है कह रहे हैं कि यार मैं पोर्नोग्राफी से जूझ कर मैंने अपनी लाइफ खराब कर दी है। और बेसिकली इंस्टाग्राम पर जो ट्रिगर्स आते हैं, ट्रिगर्स इन द सेंस जो कि आपको ये आपको मोटिवेट करते हैं कि आप पोर्नोग्राफी की तरफ जाएंगे, वो धीरे धीरे होता है, वो धीरे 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 बढ़ते बढ़ते। और हमारे साथ में कई सारे स्टूडेंट्स ने अपनी स्टोरी शेयर की थी कि सर हम लोग जो हैं वो पिछले सात आठ साल से, दस साल से, कई तो पंद्रह साल से, कई हमारे इस ग्रुप के अंदर ऐसे हैं जो कि 42 ईयर्स एज, 45 ईयर्स, इतनी एज उनकी हो चुकी है। 50 ईयर के आसपास भी लगभग लगभग सात आठ लोग ऐसे थे जिन्होंने इस कोर्स को लिया है और वाकई में कहा है कि सर अब जाकर हमको वो चीज मिली है, मतलब हम लोग इससे बाहर निकले। अगर ये चीज हमको पहले मिलती, ये अगर गाइडेंस पहले मिलता तो आज हम अब अपनी लाइफ के अंदर बहुत कुछ जो है वो आगे निकल चुके होते और बहुत कुछ हासिल कर चुके होते। तो कहीं आपको देरी ना हो जाए, मैं आप लोग कहता हूँ कि आप लोग एक बार ज़रूर इसको कंप्लीट करें, ठीक है? चलिए, टेलीग्राम चैनल से आप लोग ज़रूर जुड़िए, मिलते हैं आप लोगों से, और आपका कोई सजेशन हो या कोई बेहतरीन एप्रिसिएशन हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, जय हिंद।